आपको साइंस जी के कुछ गूंग के बारे में बताते हैं यदि आप तेजश्वी और शक्तिशाली बनना चाहते हैं तो यह कार करें यदि आपने अपने जीवन में इन चार कारियों को किया जो किसा हैं बबा करते थी तो आपका जीवन सफल होगा सबसे पहला आरोग संसार में बतेक बेटी आरोग और लंबी आयू जीवन की इच्छा सदा रखता है चाहे इनसान के पास कितने ही संसारिक बैभो क्यों नहों पर यदि वह स्वस्त नहीं है तो उसके लिए सारे शुक बेकार हैं यदि आप स्वस्त और खुशुरत जिना चा यदि आपने अच्छा भोजन हलका सुपाच भोजन किया तो आपका स्वस्त सदा उत्तम रहेगा भोजन हलका रहता है तो स्वस्त भी उत्तम रहता है भारी गष्ट भोजन स्वस्त को नुक्षान पहुचाता है साहीं जी सदा हलका भोजन किया करते थे खिचली शावू द तीसरा ब्रह्मचर ब्रह्मचर का पालन करने से मनुश्री का शरीर हमेशा हश्ट पुष्ट और वल्वान रहता है इसी तरह साहीं जी ब्रह्मचारी थे उन्होंने सदा एक संत का जीवन जिया और शांशारिक मौमाया को त्याग दिया तीसरा श्रम जो शांती, कांती, श्मती, ग्यान, अरोग या उरुत्म, शंकती करता है उसे संसार के शारे शुक और लंबी आयू का बर्दान प्राप्त होता है और वे सदा सुब़ा उटकर अपने कार स्वयम करते थे वे स्वयम इतना स्रम करते थे कि आप देखकर आशे चक तो जाएंगे फिर भी उसके पास असाइन जी के पास सदा एक शक्ती रहती थी वे स्वयम उठकर चावडी साप किया करते थे द्वार कमाई की साफ सफ़ाई किया करते थे पौधों में पानी डाला करते थे अपना भोजन स्वयम अपने हाथों से तयार करते थे यह श्रम स्वयम आप ने भोजन किया और समय पर विश्रम किया तो आपको स्वयम अद delivererom रह playful झाएंगा स्वयम तो वही आपको बहुत लांपदयत्फ़ किने पर अद्वरत स्थे थे वैसे ही आप अपने जीवन में उतारें, और साही के गोड़ों को अपने जीवन में धारन करें, तो आपका जीवन भी शफाल होगा जैसे हैं.